नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि किस तरह से आप ऑनलाइन घर बैठे canara bank का अकाउंट खोल सकते हैं। 2024 में प्रोसेस काफ़ी चेंज हो गया है, या कहें कि सारा कुछ ऑटोमेटेड हो गया है। आप घर बैठे सारे काम कर सकते हैं, आपको branch जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। वहीं पिछले साल तक कई छोटे बैंक्स ऐसे थे या छोटी जगहों पर जो बैंक हुआ करते थे, वहाँ पर उनका कहना था कि आप फॉर्म फिल करके हमारे पास ले आइए, हम यहाँ पर आपकी kyc करेंगे और फिर आपका अकाउंट खोल कर देंगे। लेकिन अभी क्या हो गया है, अभी मोस्टली जगह पर, लगभग सभी जगहों पर मान लीजिए कि आप अकाउंट खुलवाने जाते हैं तो आप अपने घर बैठे ऑनलाइन अप्लाई कर दीजिए, वहीं पर आपके सारी kyc हो जाएगी। video kyc या वीडियो वेरिफिकेशन के बाद आपका अकाउंट नंबर मिल जाएगा और डेबिट कार्ड भी आपके घर पर सात से बारह दिन के अंदर पहुंच जाएगा। तो ये बहुत सिंपल सा प्रोसेस होने वाला है। तो बिना देर किए हुए चलते हैं हमारी mobile स्क्रीन पर और देखते हैं इस पूरे प्रोसेस को। इसके लिए हमें क्रोम ब्राउज़र पे आना है। यहाँ पर आपने सर्च में टाइप करना है canara bank और सबसे पहला ही ऑप्शन आपको मिल जाएगा canara bank डॉट कॉम और सिर्फ इसी पर लिंक पर क्लिक कीजिएगा। इस पर आपने क्लिक करना है। जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस मिल जाएगा। डायरेक्ट लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से सीधा आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस तरह का इंटरफेस आएगा तो यहाँ पर आप अपनी भाषा चूज़ कर सकते हैं, हिंदी या इंग्लिश। तो सारी चीज़ें आसान होती हैं इंग्लिश में, तो आप इंग्लिश, क्योंकि हम हम उससे बहुत ज़्यादा फैमिलियर हो चुके हैं, तो इंग्लिश आप चूज़ कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आ जाइए आप, ये इस तरह सा आप इसको क्रॉस कर दीजिए। क्रॉस करने के बाद नीचे आएंगे तो ऑनलाइन अकाउंट opening का एक टैब मिलेगा आपको। उसके बाद आपने ऑनलाइन अकाउंट opening कर क्लिक कर देना है। क्लिक करने पर आप इस पेज पर आ जाएंगे। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको ओपन अकाउंट क्लिक here का एक ऑप्शन मिलेगा। वहाँ पर आप सिंपली ओपन अकाउंट पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पर लैंग्वेज चूज़ करनी है, जहाँ पर आप हिंदी, इंग्लिश या और जो भी आपकी रीजनल लैंग्वेज है वो चूज़ कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने बताया, हम इंग्लिश से बहुत ज़्यादा फैमिलियर हो चुके हैं, तो बहुत सारी चीज़ें टेक्निकल होती हैं वो आपको इंग्लिश में ईजिली समझ में आ जाएंगी। तो इंग्लिश सेलेक्ट कर लीजिए, डन पर क्लिक कर दीजिए। डन पर क्लिक करने के बाद आप आएंगे यहाँ पर, जहाँ आपको अपना mobile नंबर देना है। यहाँ पर आप वो नंबर दीजिए जो आपका Aadhar card से लिंक है, वो नंबर आपने यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आप इस पेज पर आएंगे। यहाँ पर आपने अपना कंसेंट देना होगा, टिक करना होगा। टिक करने के बाद आपने गेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपने जो mobile नंबर एंटर किया है उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपने यहाँ पर एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपने वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपका ग्रीन टिक आ जाएगा, जिससे आपको ये कंफर्म हो जाएगा कि आपका mobile नंबर वेरीफाई हो गया है। यहाँ पर ईमेल वेरिफिकेशन आपसे करना होगा आपको, तो अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर डालकर गेट ओटीपी पर आपने क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, आपकी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपने यहाँ पर फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपने वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका ओटीपी भी वेरीफाई, आपकी ईमेल आईडी भी वेरीफाई हो जाएगी। यहाँ पर फिर सेव पर आपने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका यूज़र वेरिफिकेशन हो चुका है। यहाँ पर अब आप आ जाइए अकाउंट टाइप में। तो यहाँ पर आ गए हैं आप, स्टेप टू है। यहाँ पर अलग अलग प्रकार के आपके अकाउंट होंगे, जैसे canara bank SB account, Canara bank SB general. तो ये सारी चीज़ें आप डिटेल से पढ़ लीजिएगा। आपको जिस तरह का भी अकाउंट खोलना है वो आप खोल सकते हैं। यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, आपने जैसे जनरल एसबी अकाउंट, तो इसमें ये ज़रूर पढ़ लीजिएगा मिनिमम एवरेज बैलेंस। तो इसमें मिनिमम एवरेज बैलेंस आपका दस हज़ार से पच्चीस हज़ार तक आपके एरिया के हिसाब से, मान लीजिए शहरों में है या महानगरों में है तो आपका पच्चीस हज़ार मिनिमम बैलेंस होगा। आप उससे छोटी जगह पर आ जाएंगे तो थोड़ा कम, उसके बाद जो गांव या कस्बे में है आप कहीं पर तो आपका दस हज़ार रुपये मिनिमम बैलेंस आपने रखना होगा। उसी तरह से अगर आप एस बी जनरल आप अकाउंट खोलना चाहते हैं तो यहाँ पर मिनिमम बैलेंस पाँच सौ से लेकर दो हज़ार रुपये तक होगा आपके एरिया के हिसाब से। तो आपने जो भी चूज़ करना है या जितना आप कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सर्विस या फीचर्स दे रखे हैं, क्या-क्या आपको फीचर्स मिलने वाले हैं। ATM cum debit card, passbook, nomination मिल जाएगा, पर्सनल चेकबुक मिल जाएगी, internet mobile banking, pay your bills, minimum average bill बताइए। तो जो भी आपके लिए सफिशिएंट हो उसको आप ईजिली ओपन कर सकते हैं। और जनरली हम जो है ना मिनिमम बैलेंस जिसमें कम होता है वही हम ओपन करते हैं। कैनरा एसबी जनरल पर हमने क्लिक कर दिया है। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन पर आपने क्लिक करना है। उसके नीचे आप देखेंगे यूआरएन नंबर एक दिया गया है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो कहीं नोट करके रख लीजिए। उसके बाद हमने इसको सेव कर लेना है। सेव करने के बाद हमारे सामने आधार डिटेल्स का एक पेज आ जाएगा जिसमें आईडी डिटेल्स दे रखी है। तो हमें यहाँ पर अपना आधार नंबर डालना है। तो आपका जो भी आधार नंबर है वो यहाँ पर डाल दीजिए। नीचे आएंगे, नीचे आपने अपना पैन नंबर एंटर करना होगा। सबसे पहले आधार एंटर कर लेते हैं। यहाँ पर हमने आधार एंटर कर दिया है। नीचे आकर हमें इसे चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है। गेट ओटीपी पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके आधार से जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपने यहाँ पर डालना है। उसके बाद आपने वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपकी आधार डिटेल्स वेरीफाई हो गई हैं। अब आपने यहाँ पर पैन नंबर यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपने वेरिफिकेशन प्रोसेस के चेक बॉक्स पर क्लिक करना है। वेरीफाई पैन पर आपने क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पैन क्लिक करेंगे तो आपका जो डिटेल्स अगर राइट है तो वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आपने सेव पर क्लिक कर देना है। सेव पर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने स्टेप फोर आ जाएगा पर्सनल डिटेल्स का, जिसमें आपको नीचे आके आपकी पर्सनल डिटेल्स डालनी है।
सबसे पहले आपने अपना टाइटल डालना है, नीचे आपको पूरा नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, जेंडर यहाँ पर फिल करना है, अपने पिता का नाम यहाँ डालना है, आपके विवाह हो चुका है तो आपके पति या पत्नी का नाम यहाँ पर डालना है, नीचे आपको अपनी माता का नाम डालना है या मदर्स नेम डालना है। इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपने अपना मैरिटल स्टेटस सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट कर लिया सारा कुछ आप। उसके बाद एड्रेस टाइप आपका जो देना चाह रहे हैं आप, रेजिडेंस एड्रेस है, बिजनेस वाला देना चाहते हैं तो हम रेजिडेंशियल सिलेक्ट कर लेते हैं। रेजिडेंस एड्रेस पर क्लिक करेंगे तो नीचे देखेंगे आपको जो Aadhar card पे जो आपका एड्रेस होगा वो यहाँ पर शो करेगा, उसको टैली कर लीजिए। एड्रेस चेक करने के बाद आप नीचे आएंगे तो नीचे आपको लिखा होगा, एक चेक बॉक्स देखा होगा, उसके आगे लिखा है माई प्रेजेंट या correspondence address is same as my Aadhaar address. अगर आपका करस्पॉन्डेंस और प्रेजेंट एड्रेस आधार के समान है तो यहाँ पर आप टिक कर दीजिए। हमारा एक हमारा समान ही है तो हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया है। अगर आप नहीं है तो आप नीचे आएंगे तो करस्पॉन्डेंस एड्रेस में यहाँ पर आपने फिल कर देना है, जिससे कि आपका पत्र व्यवहार हो उस एड्रेस पर हो जाए। क्लिक करते ही नीचे आपका सेम एड्रेस दिखाई दे जाएगा। उसके बाद नीचे आएंगे F A T C A declaration, I am a tax residence of India and not a residence of any other country. तो इसमें बताया गया है कि अगर आप इंडिया में रहते हैं और यहाँ के आप रेजिडेंट हैं और किसी अन्य कंट्री का आपका रेजिडेंट नहीं है तो आपने यहाँ पर चेक बॉक्स पर क्लिक करके सेव पर क्लिक कर देना है। सेव पर क्लिक करने के बाद आप कुछ इस तरह से इस पेज पर आ जाएंगे। इसमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन का एक पेज आ जाएगा जो फिफ्थ स्टेप है, आ, मतलब पांच स्टेप में से लास्ट स्टेप है। यहाँ पर आपने अपनी एजुकेशन डालनी है, जो भी आपकी एजुकेशन है वो एजुकेशन डाल दीजिए। नीचे आएंगे एनुअल इनकम रेंज, आपकी इनकम क्या है तो वो इनकम रेंज यहाँ पर आपने डाल देनी है। जो भी आपकी वार्षिक आय है वो आप आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। नीचे आएंगे तो आपने अपना प्रोफेशन डालना है, आप जो काम करते हैं वो यहाँ पर डाल दीजिए। सैलरीड हैं या फिर आपका बिजनेस है तो वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। नीचे आपने अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो सेल्फ एम्प्लॉयड, ट्रेडर हैं तो ट्रेडर, जो भी आप काम करते हैं वो यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। सोर्स ऑफ इनकम आपका क्या है वो आप सोर्स ऑफ इनकम डाल सकते हैं, सैलरी, पेंशन, बिजनेस, प्रोफेशन जो भी है वो डाल सकते हैं। रिलीजन आपने डालना है, आप अपना धर्म यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए। कैटेगरी, कैटेगरी में आपको जनरल, बीसी, ओबीसी या जो भी आपका एससी, एसटी जो भी आता है वो यहाँ पर चूज़ कर लीजिए। चूज़ करने के बाद नीचे आएंगे तो नीचे आपको नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो यस पर कर दीजिए, नहीं करना चाहते हैं तो नहीं, तो नो कर दीजिए। आप चाहें तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा तो आप इसको क्लिक करके, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अपनी नॉमिनी डिटेल यहाँ पर ऐड करके रखें। फिलहाल हम यहाँ पर इसको नो करते हैं क्योंकि हम इसको बाद में भी ऐड कर सकते हैं। तो इसके बाद आप आ जाइए और नीचे आएंगे तो थोड़ा सा नीचे आएंगे, बैंकिंग सर्विस का एक ऑप्शन मिलेगा। तो इसमें आपको branch सिलेक्ट करनी है, जो आपके नियर पड़ती हो वो अपनी branch आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं।
नीचे आपने चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है। नीचे आएंगे, डेबिट कार्ड सिलेक्शन यहाँ पर है तो क्लिक करेंगे तो आप अपने डेबिट कार्ड का टाइप सिलेक्ट कर सकते हैं। रुपे आजकल हर जगह इस्तेमाल होने लगा है तो रुपे आप कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमने रुपे ग्लोबल कार्ड सिलेक्ट कर लिया है। नीचे हमने सभी टर्म एंड कंडीशन को क्लिक कर दिया है। उसके बाद हमने सेव पर क्लिक करना है। सेव पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद ये देखिए आपके वेरिफिकेशन सारे हो गए हैं कंप्लीट, सारे स्टेप कंप्लीट हो गए हैं। उसके बाद आपने यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आप कुछ इस तरह के इंटरफेस पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि कंप्लीट योर video kyc, क्योंकि पहले क्या होता था, video kyc का ऑप्शन यहाँ पर नहीं रहता था, जिससे कि हम हमें branch विजिट करना होता था और अपने डॉक्यूमेंट्स ले जाकर वहाँ सबमिट करना होता था, उसके बाद ही अकाउंट खुलता था। लेकिन अब आपका ये video kyc के थ्रू घर बैठे अकाउंट खुल जाता है। जो चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई, डिटेल्स लिखी हुई, उनको आप पढ़ लीजिए एक बार। Ensure that only you are visible in the camera, कैमरे में सिर्फ आप विजिबल हो, आपका फेस अच्छी तरीके से दिखता हो। Ensure that there is no bright, बहुत ज़्यादा ब्राइटनेस ना हो आपके पीछे। कीप योर डॉक्यूमेंट, अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार रखिए अपने पास। Will try access your current location, आपकी जो लोकेशन है उसको एक्सेस करेंगे वो तो उसकी परमिशन आपने देनी पड़ेगी। Our agent will capture your picture if required, आपकी तस्वीर भी ली जाएगी अगर ज़रूरत होगी तो। Do not attend call और open any audio camera और application in between video call. Video call के दौरान आप कैमरा ऑन नहीं कर सकते, कोई कॉल पर आप नहीं रह सकते। Please note the complete session will be recorded and saved as per our internal policies for quality insurance and training purpose. सारी चीज़ें रिकॉर्ड की जाएंगी। ये सारी चीज़ें आपने रेडी रखनी है। Aadhar card, pan card अपने पास रखिएगा, एक ब्लैंक वाइट पेपर भी रखिएगा, एक पेन भी रखिएगा। कई बार होता है कि वहाँ पर आपसे ऑनलाइन सिग्नेचर भी करवा के देखे जाते हैं, आपकी फ़ोटो कैप्चर की जाती है, आपके पास नेट का कनेक्शन होना चाहिए। नीचे आएंगे तो देखेंगे यहाँ पर स्टार्ट आप video kyc कर सकते हैं। आप चाहें तो शेड्यूल लेटर पर क्लिक करके अपनी video kyc को बाद में भी शेड्यूल कर सकते हैं। जैसे ही स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो आपकी video kyc का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। इस दौरान आपसे बैंक के अधिकारी या कर्मचारी या एग्जीक्यूटिव आपसे कम्युनिकेट करेंगे। वहाँ पर वो आपसे अपना आपकी आईडी और आधार, आधार या पैन आपके पास होना चाहिए, आपकी आईडी और या प्रूफ वगैरह आपसे ऑनलाइन कैमरे के सामने वो मांगेंगे। उसके बाद आपके ब्लैंक पेपर पर एक सिग्नेचर वो ऑनलाइन रिकॉर्ड कर सकते हैं, साथ ही आपकी पिक्चर भी कैप्चर कर सकते हैं। आपका कोई डाउट होता है तो वहाँ पर उनसे पूछ भी सकते हैं। प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद कुछ ही समय में आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा, आपको अकाउंट नंबर आप मिल जाएगा, आपके मैसेज और ईमेल पर इंफॉर्मेशन आपको भेज दी जाएगी। सात से बारह दिनों के अंदर आपका जो एटीएम कार्ड है, डेबिट कार्ड है, वो भी आपके दिए गए करस्पॉन्डेंस वाले पते पर आपके घर आ जाएगा। पासबुक के लिए आपको branch विजिट करना पड़ सकता है।
और इस तरह से आप ये अकाउंट आपका ओपन हो जाएगा। घर बैठे कहीं branch जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपके काम की रही होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे दोस्तों के साथ और परिवार के अन्य सदस्यों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।